स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल हेलो Teacher में। इस वीडियो में लेके आए हैं मोस्ट एमसीक्यू क्वेश्चन भारतीय संविधान का जो आपका सिलेबस है उसके ऊपर। इम्पोर्टेंट सिलेबस है और इस सिलेबस में से दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं। तो इसी सिलेबस के ऊपर इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन का वीडियो होने वाला है और स्पष्टीकरण के साथ होने वाला है, इन्फॉर्मेशन के साथ होने वाला है। तो एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, प्रश्न संख्या पहली है। प्रश्न संख्या वन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत का संविधान यह प्रदान करता है कि नीचे दो कथन दिए गए उसमें से आपको कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है वो बताना है। तो इसमें जो पहला कथन दिया है, प्रत्येक राज्य की विधानसभा में 500 से अधिक सदस्य नहीं होंगे। और जो दूसरा कथन दिया है, किसी व्यक्ति को राज्य की विधानसभा की सीट के लिए नहीं चुना जाएगा यदि वह 25 वर्ष से कम उम्र का है। तो इसमें जो दिया है, ऑप्शन नंबर ए में दिया है केवल एक, ऑप्शन नंबर बी में दिया है केवल दो, ऑप्शन नंबर सी में दिया है ए और दो दोनों, और ऑप्शन नंबर डी में दिया न तो ए और न तो दो। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और एक और दो दोनों कथन क्या है, सही है। मतलब प्रत्येक राज्य की विधानसभा में 500 से अधिक सदस्य नहीं होंगे, ये कथन भी सही है। और किसी व्यक्ति को राज्य की विधानसभा की सीट के लिए नहीं चुना जाएगा यदि वह 25 वर्ष से कम उम्र का हो। तो इसकी जो एज लिमिट है कम से कम मिनिमम जो है 25 साल आपको पूरे करने चाहिए, तभी आप विधानसभा के जो है सदस्य के लिए पात्र होंगे। जो लोकसभा और जो विधानसभा है दोनों की जो मिनिमम एज की मिनिमम मिनिमम एज जो लगता है पच्चीस साल लगता है, और विधान परिषद और राज्य राज्यसभा को तीस साल लगता है, ठीक है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसमें भी पहला जो कथन दिया है, भारत में उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश को हटाने का तरीका उसी तरह है जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का है। और कथन नंबर दो जो है, कार्यालय से सेवानिवृत्ति के बाद उच्च न्यायालय का स्थायी न्यायाधीश केवल सर्वोच्च न्यायालय में वकालत कर सकता है। तो ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है केवल एक, ऑप्शन नंबर बी में दिया है केवल दो, ऑप्शन नंबर सी में दिया है एक और दो दोनों, ऑप्शन नंबर डी में दिया है न तो एक और न तो दो। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक। कौन सा कथन सही है? तो एक नंबर का, एक नंबर का जो कथन है, भारत में उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश को हटाने का तरीका उसी तरह है जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का है, ये कथन जो है सही है। तो दो नंबर का जो कथन है, कार्यालय से सेवानिवृत्ति के बाद उच्च न्यायालय का स्थायी न्यायाधीश केवल सर्वोच्च न्यायालय में वकालत कर सकता है, ये कथन गलत क्यों है, इसका जो इन्फॉर्मेशन अपन देखेंगे।
तो कथन नंबर दो गलत है क्योंकि कार्यालय से सेवानिवृत्ति के बाद उच्च न्यायालय का स्थायी न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय में कार्य कर सकता है, केवल उच्च उस केवल उस उच्च न्यायालय को छोड़कर जिसमें उसने न्यायाधीश के पद पर कार्य किया हो। तो इसलिए जो दो नंबर का कथन था वो गलत हो गया था, उसका स्पष्टीकरण अभी देख लिया। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, प्रश्न संख्या तीन है, वो है लोक अदालतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन नंबर एक है, लोक अदालत द्वारा किए गए निर्णय को सिविल कोर्ट की डिक्री माना जाता है और किसी भी अदालत के सामने इस पर अपील नहीं होगा। और कथन नंबर दो जो है, लोक अदालतों की अधिकता के अंतर्गत वैवाहिक पारिवारिक विवादों का शामिल नहीं किया गया है। तो उसमें से जो कथन कौन सा सही है वो बताना है। इसमें जो ऑप्शन में दिया है केवल एक सही है, बी में दिया है केवल दो सही है, केवल ऑप्शन नंबर सी में दिया है एक और दोनों दोनों सही है, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है न तो एक सही है न तो दो सही है। मैं खैर मेरे ख्याल से तो दोनों सही है, चलो देख लेते हैं। लोक अदालतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है केवल एक, मतलब लोक अदालत द्वारा किए गए निर्णय को सिविल कोर्ट की डिक्री माना जाता है और किसी भी अदालत के सामने इस पर अपील नहीं होगी। ये जो कथन है सही है। तो दूसरा कथन गलत क्यों है? दूसरा जो कथन है, लोक अदालतों की अधिकता के अधिकर्ता के अंतर्गत व्यवहारिक पारिवारिक विवादों को शामिल नहीं किया गया है, ये कथन जो है गलत क्यों है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देखते हैं। तो कथन दो गलत है क्योंकि व्यवहारिक ऑब्लिक पारिवारिक विवादों को लोक अदालत के आधारिक आधारिकता में शामिल किया गया है। तो ये कथन जो है, ये भी कथन क्या है, शामिल किया गया ये कथन सही है। जो ऊपर में दिया था कि शामिल नहीं किया गया है लेकिन शामिल किया गया है, इसलिए वो गलत हो गया था। इसके बाद का जो कथन है, क्वेश्चन प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन नंबर एक है, भारत में 27 उच्च न्यायालय है। कथन नंबर दो है, पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का एक ही सामूहिक उच्च न्यायालय है। कथन नंबर तीन जो है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का स्वयं का उच्च न्यायालय है। तो उपर्युक्त कथन में से कौन सा सही है कौन सा गलत है बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है दो और तीन दोनों, ऑप्शन नंबर बी में दिया है एक और दो दोनों, ऑप्शन नंबर सी में दिया है एक दो और तीन, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है तीन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो और तीन दोनों। दो मतलब पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का एक ही सामयिक उच्च न्यायालय है, ये कथन सही है। और दूसरा जो है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का स्वयं का उच्च न्यायालय है, ये कथन भी सही है। तो जो रॉन्ग कथन है वह है भारत में सत्ताईस उच्च न्यायालय है, तो ये रॉन्ग कथन है क्योंकि अभी भारत में फिलहाल पच्चीस ही उच्च न्यायालय है। तो, तो चलो देख लेते हैं इस पर स्पष्टीकरण। हाँ, व्याख्या जो है कथन एक गलत है क्योंकि भारत में पच्चीस उच्च न्यायालय है, यही कथन सही है।
ठीक है, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की उम्र कितनी होती है? जो रिटायरमेंट एज है वो है सिक्सटी ईयर। ठीक है, इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक में दिया है केंद्र शासित प्रदेशों में लागू कानून, ब्रैकेट में दिया गया है दिल्ली और पुडुचेरी के अलावा कार्यकारी द्वारा तैयार किए गए नियमों की प्रकृति में है, प्र, प्रकृति में है। कथन नंबर दो जो है, दिल्ली क्षेत्र को छोड़कर केंद्र शासित प्रदेशों के पास स्वयं के उच्च न्यायालय नहीं हो सकते हैं। कथन नंबर तीन जो है, विधानसभा के साथ संघ राज्य क्षेत्र के मामले में भी सांसद राज्य सूची के तहत उल्लिखित विषयों पर कानून बना सकती है। क्वेश्चन नंबर, कथन नंबर थर्ड जो है, विधानसभा के साथ संघ राज्य क्षेत्र के मामले में भी संसद राज्य की सूची के तहत उल्लिखित विषयों पर कानून बना सकती है। तो नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है वो चुनना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है केवल एक, बी में दिया है केवल एक और दो, सी में दिया है केवल तीन और डी में दिया है कोई भी नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल तीन नंबर का जो कथन है वो सही है, बाकी के जो दो ऊपर के कथन है वो गलत है। तो तीन नंबर का कौन सा सही है? विधानसभा के साथ संघ राज्य क्षेत्रों के मामले में भी संसद राज्य सूची के तहत उल्लिखित विषय पर कानून बना सकती है। और जो दो गलत कथन है उसके बारे में देख लेते हैं। कथन एक गलत है, संघ राज्य क्षेत्रों में लागू कानून संसद द्वारा पारित किया जाता है। और कथन दो गलत है, दिल्ली के अलावा अन्य केंद्र शासित प्रदेशों में स्वयं के उच्च न्यायालय भी हो सकते हैं। अनुच्छेद 241 के अनुसार संसद को किसी भी केंद्र शासित प्रदेश के लिए उच्च न्यायालय गठन करने का अधिकार है और संसद मौजूदा उच्च न्यायालय को केंद्र शासित प्रदेश उच्च न्यायालय घोषित कर सकती है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रश्न संख्या छः है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? अभी इसमें गलत कथन बताना है। तो ये नंबर का जो कथन है, एक व्यक्ति को एक ही समय में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। कथन नंबर बी है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। कथन नंबर सी है, राज्यपाल को उसके पद से हटाने के लिए भारत के संविधान में प्रक्रिया निर्धारित की गई है। और ऑप्शन नंबर डी में दिया, कथन नंबर डी में दिया, विधायी व्यवस्था वाले संघ राज्य क्षेत्र में मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो इसका जो कथन सही हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन कथन नंबर सी, राज्यपाल को उसके पद से हटाने के लिए भारत के संविधान में प्रक्रिया निर्धारित की गई है। ये जो कथन है वो गलत कथन है। बाकी के जो तीन दिए हैं वो सही कथन है, पर जो सी नंबर का कथन है वो राज्यपाल को उसके पद से हटाने के लिए भारत के संविधान में प्रक्रिया निर्धारित की गई, ये कथन गलत है और इसमें गलत कथन चुनना था। तो ये गलत क्यों है? तो राज्यपाल को उसके पद से हटाने के लिए संविधान में कोई प्रक्रिया नहीं है। यह केवल निर्दिष्ट करता है कि राज्यपाल के पास राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार पाँच साल का कार्यकाल है। मतलब जब तक राष्ट्रपति की इच्छा है तब तक ही वो राज्यपाल जो है पद पे रह सकते हैं। इसमें संविधान में इसका कुछ उल्लेख नहीं हटाने का, ठीक है। इसके बाद जो है प्रश्न संख्या सात है, राष्ट्रपति के चुनाव में दिल्ली और पुडुचेरी के प्रतिनिधित्व के लिए निम्न में से कौन सा संवैधानिक संशोधन प्रदान किया गया था? ऑप्शन नंबर ए में दिया है सिक्सटी नाइनवा, ऑप्शन नंबर बी में दिया है सत्तरवा, ऑप्शन नंबर सी में दिया है बयालीसवा और ऑप्शन नंबर डी में दिया है चौवालीसवा। ऑप्शन नंबर ए में दिया है उनहत्तरवा, बी में दिया है सत्तरवा, सी में दिया है बयालीसवा और ऑप्शन नंबर डी में दिया है चौवालीसवा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्तरवा। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रश्न संख्या आठ है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन नंबर एक है, लोकसभा में सभी केंद्र शासित प्रदेशों को प्रतिनिधित्व दिया गया है। कथन नंबर दो है, राज्यसभा में सभी केंद्र शासित प्रदेशों को प्रतिनिधित्व दिया गया है। कथन नंबर तीन है, राष्ट्रपति के चुनाव में सभी संघ शासित प्रदेशों को प्रतिनिधित्व दिया गया है। ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही है वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है केवल एक, बी में दिया है केवल एक और दो, सी में दिया है केवल तीन, डी में दिया है कोई भी नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, केवल एक। एक मतलब लोकसभा में सभी केंद्र शासित प्रदेशों को प्रतिनिधित्व दिया गया है। बचे दो कथन, तो दो कथन गलत क्यों है अभी देख लेते हैं। तो कथन दो गलत है क्योंकि राज्यसभा में केवल दिल्ली और पुडुचेरी का प्रतिनिधित्व है, और कथन तीन गलत है क्योंकि राष्ट्रपति के चुनाव के चुनाव में केवल दिल्ली और पुडुचेरी का प्रतिनिधित्व है। तो इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रश्न संख्या नौ है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी दिल्ली के मुख्यमंत्री की शपथ का संचालन करता है? निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारी दिल्ली के मुख्यमंत्री का शपथ का संचालन करता है? ऑप्शन नंबर ए में दिया है भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी में दिया है दिल्ली का उपराज्यपाल, ऑप्शन नंबर सी में दिया है दिल्ली उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और ऑप्शन नंबर डी में दिया है भारत का प्रधानमंत्री। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दिल्ली का उपराज्यपाल। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इसका जो भारत का उपराष्ट्रपति सॉरी भारत का राष्ट्रपति उपराज्यपाल की सलाह पर संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री को नियुक्त करते हैं। भारत का जो राष्ट्रपति उपराज्यपाल की सलाह पर संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की नियुक्त करते हैं। मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति जिम्मेदार है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस है, प्रश्न संख्या दस है, पंचायतों के चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पंचायतों के चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन नंबर एक है, पंचायतों के चुनाव लड़ने की न्यूनतम उम्र पच्चीस वर्ष है।
कथन नंबर दो है, सबसे हाल के राज्य चुनाव के लिए तैयार मतदाता सूची के अनुसार पंचायतों का चुनाव आयोजित किया जाता है। और कथन नंबर तीन है, तीनों स्तरों पर पंचायतों के अध्यक्ष को अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य के बीच से चुना जाता है। तो ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही नहीं है वो चुनना है, सही नहीं है वो चुनना है, मतलब जो गलत है वही चुनना है। कथन number A, option number A में दिया केवल एक, बी में दिया केवल एक और दो, सी में दिया केवल दो और तीन, डी में दिया एक दो और तीन। तो इसका जो गलत कथन है वो है एक दो और तीन, मतलब तीनों जो कथन है गलत है। पंचायतों के चुनाव लड़ने की न्यूनतम उम्र पच्चीस वर्ष है, ये भी कथन गलत है। दूसरा जो कथन है, सबसे हाल के राज्य चुनाव के लिए तैयार मतदाता सूची के अनुसार पंचायतों का चुनाव आयोजित किया जाता है, ये भी गलत है। और तीनों स्तरों पर पंचायतों के अध्यक्षों को अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य के बीच से चुना जाता है, ये कथन भी गलत है। तो गलत क्यों है वो देखना है। कथन एक गलत है, पंचायतों के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम उम्र जो है वो इक्कीस वर्ष की है। कथन नंबर दो इसलिए गलत है क्योंकि राज्य चुनाव आयोग मौजूदा विधानसभा मतदाता सूची के आधार पर ग्राम पंचायतों के मतदाताओं की सूची तैयार करवाती है। इस प्रकार सबसे हाल के राज्य चुनाव के लिए तैयार मतदाता सूची के अनुसार पंचायतों के चुनाव आयोजित नहीं किए जाते हैं। और इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, संविधान तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, जिसका उद्देश्य देश में पंचायती राज संस्थानों को बढ़ावा देना है, निम्नलिखित में से किस लिए प्रदान करता है? आप इसमें दो, एक में दिया है ग्राम पंचायत, नंबर दो में दिया है नगर पंचायत, सी में दिया है ब्लॉक समिति। तो ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही है बताना है। केवल एक, बी में दिया है केवल एक और तीन, सी में दिया है केवल दो और तीन, डी में दिया है एक दो और तीन। तो इसका जो सही है वो है केवल एक और तीन, एक मतलब ग्राम पंचायत और तीन मतलब ब्लॉक समिति। तो नगर पंचायत चौहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है। जो नगर पंचायत जो है, जो कथन गलत दिया है अपने को, नगर पंचायत का जो वो है, नगर पंचायत चौहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रश्न संख्या बारह है, संविधान के भाग संविधान के भाग नौ के प्रावधानों के तहत पंचायती राज संगठनों के गठन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन नंबर एक है, ग्राम स्तर पर पंचायत के सदस्य प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, जबकि मध्यवर्ती और जिला स्तर पर परोक्ष रूप से चुने जाते हैं। कथन नंबर दो जो है, पंचायत चुनाव से संबंधित विवादों को राज्य विधानसभा को भेजा जाता है। कथन नंबर तीन है, जब एक पंचायत को अपने कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग कर दिया जाता है तो अगली निर्वाचित पंचायत पूरे पाँच वर्षों के लिए कार्य करती है। ब्रैकेट में दिया है, यदि भंग हुई पंचायत का कार्यकाल छः महीने से कम बचा हो तो।
ऊपर दिए कथनों में से कौन सा कथन सही है वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है एक और दो, बी में दिया है दो और तीन, सी में दिया है केवल तीन, डी में दिया है एक, दो और तीन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी केवल तीन। तीन नंबर का जो कथन है सही है। तो तीन नंबर का जो कथन है, जब एक पंचायत को अपने कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग कर दिया जाता है तो अगली निर्वाचित पंचायत पूरे पाँच वर्षों के लिए कार्य करती है। यदि भंग हुई पंचायत का कार्यकाल छः महीने से बचा हुआ हो तो ठीक है। तो इसका जो कथन एक गलत है क्योंकि सभी तीन स्तरों पर पंचायत के सदस्य प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रश्न संख्या तेरह है। राज्य चुनाव आयोग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन नंबर एक है, भारतीय चुनाव आयोग की तर्ज पर राज्य चुनाव आयोग तीन सदस्य निकाय है। कथन नंबर दो है, राज्य चुनाव आयुक्त राज्य के राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है। कथन नंबर तीन है, राज्य चुनाव आयुक्तों को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान आधार और तरीके से हटाया जा सकता है। ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही है? ए में दिया है एक और दो, बी में दिया है दो और तीन, सी में दिया है केवल तीन और डी में दिया है एक, दो और तीन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो और तीन। दो मतलब राज्य चुनाव आयुक्त राज्य के राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है, ये कथन सही है। और तीसरा जो है, राज्य चुनाव आयुक्त को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान अधिक आधार और तरीके से हटाया जा सकता है, ये कथन भी सही है। तो एक नंबर का जो कथन है वो गलत क्यों है वो देखना है। कथन एक गलत है क्योंकि राज्य चुनाव आयोग एक सदस्य संगठन है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौदह है, प्रश्न संख्या चौदह है, स्थानीय स्वशासन की सर्वोत्तम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह प्रयोग है। ए में दिया है संघवाद का, बी में दिया है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का, सी में दिया प्रशासकीय प्रत्यायोजन का और डी में दिया प्रत्यक्ष लोकतंत्र का। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर, इसके पहले थोड़ा स्पष्टीकरण देख लेते हैं। स्थानीय स्वशासन स्थानीय स्तरों पर शक्तियों के प्रचार का कारण बनता है। इसके अलावा लोगों के हित में लोगों के प्रतिनिधियों द्वारा ऐसी शक्तियां उपयोग की जाती है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि स्थानीय स्वयं सर, स्वयं सरकार लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देती है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या पंद्रह है, भारत में एक नगर पालिका के गठन के लिए चुनाव किए जाते हैं। भारत में एक नगर पालिका के गठन के लिए चुनाव किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दिया पाँच साल की अवधि के पूरा होने पर तुरंत। ऑप्शन नंबर बी में दिया नगर पालिका के निर्धारित कार्यालय की समाप्ति से पहले। ऑप्शन नंबर सी में दिया नगर पालिका के विघटन की तारीख से छः महीने की अवधि की समाप्ति से पहले। और ऑप्शन नंबर डी में दिया उपरोक्त में से कोई भी नहीं।
तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नगर पालिका के विघटन की तारीख से छः महीने की अवधि की समाप्ति से पहले। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सोलह है, प्रश्न संख्या सोलह है, संविधान चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम के अनुसार राज्य की विधानसभाएँ नगर पालिका को निम्नलिखित में से कौन सी ज़िम्मेदारी नहीं प्रदान करती है? ऑप्शन नंबर ए में दिया आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय के लिए योजना तैयार करना। ऑप्शन नंबर बी में दिया है कानून और व्यवस्था का प्रबंधन। ऑप्शन नंबर सी में दिया है उन योजना का कार्यान्वयन जो नगर पालिका को सौंपी गई है। और ऑप्शन नंबर डी में दिया है कर, शुल्क, टोल आदि को लगाना, एकत्र और विनियोजित करना। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कानून और व्यवस्था का प्रबंधन। इसके बाद जो अगला उसका व्याख्या देख लेते हैं, थोड़ा स्पष्टीकरण देख लेते हैं। कानून और व्यवस्था का प्रबंधन एक संवेदनशील विषय है, इसमें पुलिस बल का उपयोग करने की शक्ति शामिल है। इसके बाद जो है प्रश्न संख्या सत्रह है, एक कॉलेज छात्र अपने शहर की नगर परिषद के लिए चुने जाने की इच्छा करता है। उसकी नियुक्ति की वैधता अन्य स्थितियों के बीच महत्वपूर्ण शर्त पर निर्भर करती है कि ऑप्शन नंबर ए में दिया उसने 20 साल की आयु प्राप्त कर ली है। ऑप्शन नंबर बी में दिया वह एक राजनीतिक पार्टी का सदस्य है। ऑप्शन नंबर सी में दिया स्थानीय निकाय के मतदाताओं की सूची में उसका नाम है। और ऑप्शन नंबर डी में दिया है वह भारत के संविधान के प्रति निष्ठा के रूप से एक घोषणा फ़ाइल करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्थानीय निकाय के मतदाताओं की सूची में उसका नाम है। इसके बाद जो स्पष्टीकरण है इस क्वेश्चन का, स्थानीय निकाय के चुनाव लड़ने के लिए व्यक्ति को आवश्यक रूप से स्थानीय निकाय के क्षेत्राधिकारी के पंजीकृत मतदाता होना चाहिए। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्रश्न संख्या अठारह है, नगर पालिकाओं की वित्तीय शक्तियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नगर पालिकाओं की वित्तीय शक्तियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कथन नंबर एक है, चौहत्तरवां संशोधन कानून नगर निगमों द्वारा एकत्र और विनियोजित करने के लिए कुछ कर, शुल्क और टोल प्रदान करता है। कथन नंबर दो है, राज्य सरकार नगर पालिकाओं को कुछ राज्य कर और शुल्क को लागू करने, एकत्र करने और विनियोजित करने की शक्ति दे सकता है। कथन नंबर तीन है, नगर पालिकाओं की वित्तीय स्थिति को देखकर दोनों राज्यों वित्त आयोग और संघ वित्त आयोग द्वारा की जाती है। और कथन नंबर चार है, राज्य और संघ की संचित निधि के समान नगर पालिका के लिए एक निधि राज्य सरकार द्वारा स्थापित की जा सकती है। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन नंबर ए में दिया केवल एक और तीन, बी में दिया केवल दो और तीन, सी में दिया दो तीन और चार, डी में दिया एक दो तीन और चार। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा दो तीन और चार।
दो मतलब राज्य सरकार नगर पालिका को कुछ राज्य कर और शुल्कों को लागू करने, एकत्र करने और विनियोजित करने की शक्ति दे सकती है। तीन नंबर जो है नगर पालिका की वित्तीय स्थिति की देखरेख दोनों राज्य वित्त आयोग और संघ वित्त आयोग द्वारा की जाती है। और कथन नंबर चार जो है राज्य और संघ की संचित निधि के समान नगर पालिका के लिए एक निधि राज्य सरकार द्वारा स्थापित की जा सकती है। तो कथन नंबर जो एक है वो गलत क्यों है वो देखना है। कथन एक गलत है क्योंकि चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम में निश्चित कर शुल्क और टोल नगर निगमों द्वारा एकत्र और विनियोजित करने का उल्लेख नहीं है। यह केवल राज्य सरकारों को सिफारिश कर, करता है कि वे स्थानीय कर शुल्क और टोल को एकत्र और विनियोजित करने के लिए स्थानीय निकाय को अधिकृत करें। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चौहत्तरवें संशोधन संविधान संशोधन अधिनियम के प्रावधानों के तहत शहरी स्थानीय प्रशासन संस्थाओं की संवैधानिक व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन नंबर एक जो है, संविधान नगर पालिका निकायों के लिए पंचायत प्रणाली के समान तीन स्तरीय प्रणाली प्रदान करती है। कथन नंबर दो जो है, संविधान के अनुसार महापौर के सीधे चुनाव के माध्यम से चुना जाता है। और कथन नंबर तीन जो है, संविधान के अनुसार नगर निगमों को केवल दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों क्षेत्र में स्थापित किया जा सकता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है चुनना है। ए में दिया केवल एक, बी में दिया केवल एक और दो, सी में दिया केवल दो और तीन, डी में दिया कोई भी नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोई भी नहीं। तो इसका थोड़ा स्पष्टीकरण देख लेते हैं। कथन एक गलत है क्योंकि ग्रामीण स्थानीय निकायों की तीन स्तरीय व्यवस्था पदानुक्रमित है। एक या एक से अधिक गांवों के लिए ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर के लिए ब्लॉक समिति और जिला स्तर के लिए जिला परिषद। दूसरी तरफ शहरी स्थानीय निकायों की तीन स्तरीय व्यवस्था समांतर है। बड़े शहर, बड़े नगर शहरी क्षेत्रों के लिए नगर निगम, छोटे शहरी क्षेत्रों के लिए नगर परिषद और उन सभी क्षेत्रों के लिए नगर पंचायत जो ग्रामीण से शहरी क्षेत्र में परिवर्तित हो रहे हैं। कथन दो गलत है क्योंकि संविधान के अनुसार महापौर अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य के बीच से चुना जाता है। आठ राज्यों में सीधा चुना जाता है क्योंकि संविधान ने महापौर के चुनाव की क्रियाविधि राज्यों के अनुसार बनाने का अधिकार दिया है, लेकिन संविधान में अप्रत्यक्ष चुनाव अप्रत्यक्ष चुनाव ही लिखा है। कथन तीन गलत है क्योंकि संविधान दस लाख संख्या का उल्लेख नहीं करता है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का, क्वेश्चन नंबर बीस है, प्रश्न संख्या बीस है। सहकारी समितियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? संविधान का भाग नौ ख सहकारी समितियों से संबंधित है। कथन नंबर दो जो है, राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों के तहत सरकारी समितियों का भी उल्लेख किया गया है। कथन नंबर तीन है, एक सहकारी समिति बनाने का अधिकार संविधान के तहत एक मौलिक अधिकार है। नीचे दिए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल दो, केवल एक और तीन और डी में एक, एक दो और तीन। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा एक, दो और तीन, मतलब ऊपर दिए गए सभी।
तो इसका थोड़ा स्पष्टीकरण देख लेते हैं। संविधान का भाग नौ ख सहित सहकारी समिति से संबंधित है और दो जो है राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों के तहत सहकारी समितियों का भी उल्लेख किया गया है। और कथन नंबर तीन जो है ये एक सहकारी समिति बनाने का अधिकार संविधान के तहत एक मौलिक अधिकार है। तो इसी के साथ जो है यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है भारतीय संविधान के ऊपर ये कंप्लीट होते हैं। और अभी तक आपने हमारे हेलो टीचर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। शुभ रात्रि, धन्यवाद।